26 यन्वरी को राजधानी दिल्ली में किसानों की ट्राक्टर रैली के दुरान हुई हिंसा के बाद अब कई किसान संगटनों ने आंदोलन से अपने पैर पीछे खीश लिये हैं बारती किसान यूनियन के दो गुट किसी कानूनों को लेकर चल रहे आंदोलन से अलग हो गए हैं जुसके बाद दिल्ली नॉइडा के चिल्ला बॉडर पर आंदोलन खत्म हो गया है चिल्ला बॉडर का ये रास्ता 58 दिन से बन था जो अब खोल दिया गया है पुलिस ने हिंस और ज्यादा जानकारी के साथ समवदाता गजेंद सिंग हमारे साथ जुड़ गए हैं गजेंद जिस तरीके से पूरा मामला सामने आया है इसके बाद फायार दर्ज की गई है लेकिन जो किसान आंदोलन है वो अब कई जगों पर खत्म हो गया है चिल्ला बॉर्डर पर किसानों ने अपना समान बांग लिया वापस अपने गाउं की और बढ़ रहे हैं इन तमाम चीज़ों के लेकर क्या कुछ और अपडेट प्रशन जारी रखने की बात जरूर कही लेकिन भानुगुत ने जरूर वापस ले लिया और नोईडा या ताया पुलिस के अधिकारियों ने बताया कि विरोध वापस लेने के साथी चिल्ला बोडर के माध्य से दिल्ली नोईडा मार्ग जो है वो करीबं चपन सतावन दि जोड़ देंगे तथा यहां पर लगे जो टैंट आदी को हटाया पूरी तरीके से हटाया जा रहा है और याताया जो है वो सुचारू रूप से चालू कर दिया गया है भारतेकिसान यूनियन के जो राष्टे अध्यक्स हैं माश्टर सयो राज तिंग उन्होंने पंजाब उनके खिलाव भी लगातार जो है परशाशन जो है वो अपनी तरफ सने सकती भी दिखा रहा है बातकीट भी चल रही है जो कल क्यों तो क्री एमने देखा है कि किस तरीके से जब बिल्ली मेंґ ये सारा गमातान किया गया था जिस तरीके से यह हुआ है उसके बाद काफे लोगों ने अपना नाम जो है इस से अल गुटो को अलग कर लिया मेद कहीना कहीन कमिजोर होता हुए जरूर दिखाई दे रहा है लेकिन कहीना कहीन जैसे अगर मेरा बात करूंए तीक्री बोटर की तो टीक्री बोटर के उपर जो किसान इसन में बैटे हुएं उनका कहना ये है कि हमारा धर्ना जो है वो लगातार जारी रहेगा और हम इस धर्ने को सांती पून तरीके से ही आगे बढ़ाएंगे और दीरे दीरे उसको लेकर चलेंगे वहीं दिल्ली पुलि को शतीक से रोकताम अधीनियम और अन्य कानूनों की धारों के तहट उत्तरी जिल्ले के कोत वाली थाने में मामलत दर्श किया है जो प्रात्मी की में प्राचीन समारको और पुरासत सुस्तलो को अधीनियम तता सब्स्तर अधीन के परदवान जो अपतावधान होते हैं उन